अलो एबरीवन तो आजना वीडियो लेक्चेर नी अंदर आपने दिप्लोमा शिविल अंजिनेरिंग ना 5th समेश्ट नी अंदर आवतो सबजेक्ट एकलने के Advanced Construction Technology आ Advanced Construction Technology सबजेक नाénd कीुट्युने syllabus अनुशारनों मेन टोपिक याट मेंज没事 के equipment for the construction. आ equipment for the construction main topic ने अंदर आऊ तो एक sub topic एट लेके earth moving equipments एना उपर आज ना video lecture मा आपने चर्चा करवाना छीए. हवे जो आज ना video lecture ना major learning topics उपर अथवा तो subtopics उपर वात करिये कि जे आज ना video lecture ना मुख्य टोपिक ने समझवा माँटे जरूरी जे तो हमाँ बिये मुख्य topics आव से यमाँ पेलू आव से कि what is earth moving equipment एट लेके earth moving equipment के ने केवा माँ आवे चे ए बाबत आशे ए समझ शू आ अने त्यार पछे different types of earth moving equipment एट लेके अलगलग प्रकान जे earth moving equipment जे construction दरमियान यूस थाई छे एने उपर एना आमुख parts आने एना overview आज ना video lecture माँ आपडे जो शू आव सवप्रतम जो वात करिये तो तो के what is earth moving equipment एट लेके earth moving equipment केवा माँ के ने आवे छे तो के earth moving equipment is a heavy equipment typically heavy duty vehicles design for construction operation which involve earth work एट लेके आ heavy duty vehicles जे heavy duty vehicles जे तेपिकल जे medium duty आथवात low duty vehicle नी कमपेर मा यानो engine नो पावर वधार हासे और ते वधार हासे रोबस्त हासे यह वधार हारे वोई छे पन आजे earth moving equipment चे यहनू design और यहनू construction एरीत करेलू वोई के खासकरीने use के अंथवा माँ आवे earth work माटे earthwork that means के माटेनू खोदकाम करवानू होई अथवा तो माटेने माटेने लेवलिंग करवानू होई अथवा तो वाक करियेतों तो के माटीने अंदर जो के काकरा चे अथवा जह झाडवा Vet यहने मूरी आचे तो अलगलग configuration अनुसार घना प्रकार न अर्थमुइंग equipment अतियर अवेलेबल छे पण येना जो classification अथ्वा तो मुख्य टाइप कए तो मुख्य पांच प्रकार ना आवे छे पेलुचे tractors, त्यार पचे आवे छे bulldozer, त्यार पचे आवे छे graders, देन आफ्टर scrapers, अने fifth and last आवे छे rippers ता पांच ये पांच जे equipments चे एनू अवे आगड आपड़े चर्चा कर सु आगणा video lecture माँ, तेट मिसके आगणा portion मा अवे मा सवप्रथम बात करिया तो tractors, टिपिकली आपड़े tractors बदा है जोएला होई चे आने tractors नू वर्कमन खबर होई चे पन आजे tractors चाहिया आपड़े जोशू ए regular tractor नी साथे साथे अमुके ना जे बिजा configuration मा आवे चे बिजा type मा आवे चे एनू पर चर्चा कर सु त तो tractors नी वात करिया तो, tractors is a versatile, it means multipurpose machine, अपन बदया अंकब चे टेक्टर चे लोट्स अप जग्या अवेलेबल था, available जे, available type मा जे, that means के अलग-अलग जग्या उप्योग मा लाई सक्के आपड़े tractors ने, अपने घणी वक्क्र जोता होई चे के खासकरी ने फार्मा इंड ये अनि यंदर यूस थाई, तेन आफ्टर अफटर अग्रीकल्चर फिल्ड नी अंदर, tractors नो सावती वधार यूस थाई चा त्यार, tractors नी पाच्छड अलग-अलग प्रकार ना आटेचमेंट यूस करी ने, अग्रीकल्चर मा यूस करी सक्के, ते उपरांथ, चो tractors ना आटम नी वाद करिये, tractors ना मसीन आटम नी वाद करिये, तो सिविल्ड नी अंदर, घना प्रकार ना जे अर्थ मूविंग इक्विपमेंट्स चे, जे मसीन साथे, अथवा तो एंजीन नी साथे, परम तो एक कन्फिर्ग्रेशन तरीकि, एक खाली अलग separate पाट तरीकि, अ घनी जग्या उपयोग में आवी सके, और एक मुख्यकारीःनू सुँँँँ छे, कि एक पावरे आ पए चे। केने पावरापे चे। कि जे अर्थ मूविंग एक्क्विपमेंट्स चे, वधारा न अथ हीर्थ मूविंग एक्क्विंग आटेच्मेंट्स चे, अने पावर अथो इनरजी आठो थो बिजी भासा हमा बात करिये तो ट्रेक्तिव फोर्स त्रेक्तिव फोर्स जोका nut। आगड मूव करच, तो एफ फोर्स ने क्यो फोर्स अथ तो एनर्जी नका एनर्जी के वाम आवे, ट्रेक्टिव एनर्जी के वाम आवे तेन मेंग परपास इस टू पूल और पूश लोड वात करियां, यहनो मुख्य कारियां सुचे, जेपन प्रकार नो लोड चे, यहना कातो पूल करूँ, यहना कातो पूश करूँ, अलग-अलग एक्विपमेंट ना आधर कातो उप्योग पूलिंग मा थातो हुए, अथो तेक्टर ना टाइप नी वात करियां, तो मुख्य ब्या प्रकार ना टाइप चे, यहना पेलू चे, विल यूनिट, आयां जे तम्हें जे फिगर मा जो ओच हो ते, आपड़े जे जनरल लाइफ मा आत्यार सुधी जोई हुचे ते, विल यूनिट, धेट मींस के टेक्टर जे मुमेंट चे, केना साथ्य थातु हुए, केना द्वारा थातु हुए, विल द्वारा थातु हुए, तो के दीज यूनिट आर जेनरली एम्प्लोईड फोर लाइट बट स्पीड जोब, आतले के आपरकान यूनिट क्या यूसता है, कि जेर लोड ना जे वेल यू जे अ जनरल केसेस मां आपने जे डे टू डे लाइट मां जोई है, बदी जग्या है क्या यूनिट सासे, वेल यूनिट स्ट्रेक्टर्स हुसे, त्यार पछी बिजो यूनिट आवाचे, क्रावलर यूनिट, अवा क्रावलर यूनिट एतलस हुए, तो काहें तमें जे फिगर मां जोई हुआ है रिते हैं क्या वेल निट जग्या आए ट्रेक्स आवी जासे, अगिर मेटल ना ट्रेक्स अथौ तो रबर ने ट्रेक्स अथो एतलस हुए तो में घणी वकद मुवी मा अथो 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 लाई डेमोस्टरेशन नियंदर टेंक मा जोई वाशे जे मिलेटरी नियंदर जे टेंक यूस थाए यहमा विलनो वही पन ट्रेक वही तेट मिस के विलना टेंक मा अलग-अलग साथियाँ विल्स होई अने एनी उपर एक continuous track अथो अथो एक change भी रचना आवे के जेने crawler के वाम आवे अथो अथो track के वाम आवे तो अजे crawler units चे एनी वात करियो तो तो के these units are track laying units आपने वात करियों track नो यूस करे चे ते आर जेनरली employed for a heavy duty work where more tractive power is required and the speed of movement is required less than the wheel type unit यतले के आनो application के आन से कई जग्या है उप्योग मा लाई सकाए तो के पेलू heavy duty work माटे heavy duty work that means के जेर लोड नी value चे के वी आसे वाधार है आसे बी जो जेर स्पेड नी requirement के वी होई ओच ही होई आनो त्री जो खास करीने crawler units येनो जे main purpose जे crawler अटच करवानू ये जग्या है के जेर ग्राउंड चे ये एकलू बदू जे ग्राउंड नी जे soil चे शोप्ट फॉर्म माँए that means के ये लोड येकलो बदू सहन करी सक्के आम होई नहीं पोची होई तेवा समय क्रावलर्स चे सवतिवदार यूस थाता होई सामाटे काणके जे क्रावलर यूनिट चे ये सुम करशे आखे आका ट्रेक्टर नो जे लोड चे एना मोटा एरिया उपर ट्रांसपर कर नाख से जिन्य कारणे जे ट्रेक्टर चे ये पोची जमिन नी अंदर खुची नहीं जे ब्लोक नहीं थे जे आनी इजीली वर्क करी सक्षे राइट हवेमा आगड वात करिये तो क्या बनने जे टाइप छे अथवा तो अलग-अलग इंजीन कंफिगरेशन मा पन ट्रेक्टर आवे छे नानी साइस ती मांडी ट्रेक्टर ती मांडी ना फोर विल ट्रेक्टर अथवा तो शिक्स विल ट्रेक्टर सुधिय तोना जे सिलेक्शन ना जे फेक्टर्स चे अनि उपर वाद करी है तो अमा पेलू चे Size Required for Given Job, यतले के जे जोब चे, जे वर्क चे एनि Size के वड़ी चे के तला प्रमाण माँ चे, नानी साइज नूँ वर्क चे तो Medium Duty Tractors यूज करी सको मोटेसाइज नूँ वर्क चे लोड़ वजा रहा चे तो ये वीडियू ट्रेक्टर्स तम्हें यूज करी सको Then after, the type और kind of job for which tractor is to be used अजब पुलिंग, scraper और ripper और अजब पुलिंग वेगन एतले के जे construction वर्क चे, ये मां ट्रेक्टर नो शूँ रोल चे अर्थ मुविंग तो ठीक चे, पन अर्थ मुविंग मां ट्रेक्टर नो शूँ रोल चे पुलिंग मांटे यूज थाई चे अटले के वस्तुने खेचवानी चे क्या पची वस्तुने पूस्क करवानी चे तेन आफटर scraper तरीके, तेट मीज के ज़्यमिन उपर आखा ज़्यमिन उपर नी लेयर जे चे और स्क्रेप करवानी चे, मांटी नी ज़्यमिन ऊपर नी लेयर चे एनने तमार उपर नी थोड़ी कर लेयर काडवी चे अना माटे अथ्वा तो रिपर्स, that means के माटी, जे कठन माटी जे, एने आखे आकी खोदी ना बार काडवी जे, ना पोची करवी जे, अथ्वा तो पुलिंग वेगर, that means के कोई पाचल बीजु अटेच्मेंट जे, अथ्वा तो कोई लोड जे, ट्रोली लगाड़े ले जे, एने खेच वोजे, तो येना आधर नकी खोट वोई जे, त्यार पची, the types of footing over which wheel travels, as a wheeled or crawled unit, it means के low or high attractive power, एतला के, attractive power के वोजे, for example, जे जमीन जे, जमीन जे surface जे, एके वीजे, slippery जे, तो वधर attractive power नी requirement था से, जमीन नी surface slippery ना थी, आने शुकी जे, attractive force जे तो friction वधर मड़ा जे, तो व त्यार पची, the smoothness and firmness, firmness of the whole road, एतला के, जे road यूजे कर जे tractor, एके वोजे, किनी smoothness केट ली जे, एनी firmness केट ली जे, एतला के, माठी पोची जे के कठन, पोची माठी जे, तो crawler unit use थाई सके, और कठन माठी जे, कठन जमीन जे, for example, RCCC नो road, अथवा तो damer नो road बनावे एके, तो एके, कैसि इस मा तमें, एके, will mounted tractors चे, यूजे करी सको, त्यार पची, the slope of hold road and the length of the hold, एतला के, जे road जे, जे road यूजे थाय, जे, जे, holding माठी यूजे ताय, ट्रक्टर ना movement माठे, जे road यूजे थावा नूजे, यानो slope के वोचे, जनरल कैसे ने अंदर जो slope यतलि के धाड माथी उतर हूं आशे त्यार ब्रेकिंग फोर्स वधार अचोered अपर मैं तो मेंचिंग जो स्ट्लोप वधार हूं अजो नेकर्षा जो पार अधार अधार हो रगावी, पन्ट अधार हुआ हैं तो मेंचिंग जो लोड अधार हूं नेकर्डी करते हैं और याम तू लाइड दूटी टेक्टर्स चे अनो तामें यूज अथवातो दिप्लोई करी सकता हो चो तेन आफ्टर शिक्स आवा चे ताइप ओप वर्क तु बी दन आफ्टर कॉम्पलिशन ओप दिस चोब याटले के आपड़ आगड जवात करीयां टेक्टर के वूँँ छे मल्टी पर्पस विंकल चे एक वखत में कंस्ट्रक्शन वर्क पूरू थेई जैए त्यार पची पाचु जो कई वर्क करवान चे तले के फॉर एक्जामपल रोड करवो चे रोड नू पहलू फाउंडेश एनो load केटलो छे, थेत्मींस के एक जोब पूरी थे ग्या पचि बीजी जोब माटे ट्रेक्टर क्योऊ applicable छे त्वोत ट्रेक्टर नी केटली requirement ए फेक्टर पाण, ट्रेक्टर ना सिलेक्षन मा applicable थता होई छे तेट मेंज के आ बधा factors अथ्वाद आमादी अमुख factors छे यहरे टेक्टरनों सिलक्षन थतु त्यारे required थता होई छे त्यार पची वाद के रेक्टरनों नी अमुख terminology आमाँ पेलू छे रिमपूल आवा रिमपूल एक ले सुन the rim pull of the tractor at any speed in the force between the tire or driving wheel of the tractor and the surface on which tractor travels is called the rim pull that means कोईपन speed उपर जे driving wheel चे औन जे surface चे ये बनने ना जे contact point वोई आडले के वेल औन जे surface ना जे contact point चे त्या केटलो force available चे नसूं के वामा आवा चे चे रिम पूल के वामा आवा चे चनरली रिम पूल ना आधारज नकी थतु वोई चे के ट्रेक्टर चे केटलो लोड पूस करी सक्षे अथ आतो केटलो लोड पूल करी सक्षे अवे जो तम्मारे रिम्पूल खेचू, डिराइव करू होए, तो रिम्पूल छे, एक आतो तम्मा पाउंड मा कैलकुलेट करी सको, अथो आतो किलुग्राम मा कैलकुलेट करी सको, खाणकी खेचान फोर्स छे, अथो आतो पुलिंग फोर्स छे, एतला माटे, आया आपडे जे इंडियामा जे यूसताई छे, एतला के के जी, एनों उप्योग करियो, तेनों सुत्रसूं छे, तो के 275, multiply with efficiency, केनी efficiency, ट्रेक्टर ना इंजिन्नी efficiency, multiply with HP, एतला के ट्रेक्टर ना होस्पावर, पन क्या metric होस्पावर, divided by speed in km per hour, एतला के किदू उनके कोईपन speed, तो ट्र रिमपूल छे, एना आदर तामें नकी करी सको, के ट्रेक्टर केटलों लोड छे, एक खेची सक्षे, अथो पूस्ट करी सक्षे, त्यार पछे आवे छे, ड्रोबार पूल, रिमपूल जे उच्छे, पन रिमपूल केना माटे यूसताई होगे, जेरे wheel-mounted ट्रेक्टर होई पन जो क्रावलर माउंटेट ट्रेक्टर होई, तो एना माटे क्यों टर्म यूसताई छे, तो के ड्रोबार पूल, रिमपूल जेट मेंज के, इस इस दे नेट होलिंग फोर्स, विच चीज आप क्रावलर ट्रेक्टर केन एक्सर्ट अन्द ट्रावलिंग लोड, अथो तो ट्रावलिंग जे वजन चे अन्डर लोड करवानों छे त्यों, that means के टोटल फोर्स जे, नेट होलिंग फोर्स जे, जे आहोलिंग माउंटेट ट्रेक्टर अ थो अथो टो क्रावलिंग माउंटेट ट्रेक्टर चे, ए जे लोड Crime चे एन्नी वीउपर आप से, that means के पूलि क्जीनी अंदर केल्क्लेट थाशे. ता एक फर्मवीला थे, कि जे त्रण वस्तु नूँ रीलस्था नब्ल चे, draw bar, horsepower ना फर्म मा अटले के टेक्टर ना horsepower, अने draw bar pull के जे kg ना फर्म मा चे, अने speed तो आए draw bar अटले सुँ, draw bar pull in HP, यह नू सुत्र सुँ था से, draw bar pull multiply with speed in meter per second divided by 75 आयाँ जे draw bar pull चे, यह फरी, तो मैं का तो kg नी अंदर count करी सको, अथो तो pound नी अंदर calculate करी सको अपने, Indian term नी वाद करी तो जे draw bar pull चे, क्या फर्म मा calculate थासे, kg ना फर्म मा, आपने, Indian region नी वाद करी तो तेट मिंस के, draw bar pull अटले के, total load, अथो total खेचान बढ़, अथो pushing force, के जे टेक्टर चे, यह load उपर आपसे पने, क्यों टेक्टर आशे, crawler mounted tractor होई, तो जे तो जे तो जे तो जे आर पची वाद करी ग्रेडिबिलीटी, अब ग्रेडिबिलीटी पाचे एक term चे, यह सूंचे It is defined as the maximum slope, expressed as a percent, up to which wheel prime mover और crawler may move at a uniform speed That means क्या सूंचे वाँ मागे चे, आप maximum slope देखाड़ा चे, सपोज के tractor चे, यह बले wheel mounted होई, के crawler mounted होई जेर slope उपर चड़ से, slope उपर चड़तु होई, तेर maximum slope, कि त्या सुधी tractor चे uniform speed मा उपर अथवा तो निच्या आवी सक्छ कड़ी वाकत होई थत्तु होई, कि जे slope चे, सरवात मा टेक्टर निच स्पीड वद आरे आशे, पन जेम जेम टेक्टर उपर चड़तु जासे, यह स्पीड मा सूँ थत्तो धा चे, घटाड़ो तो यह स्लोप नहीं, पड़ कि यह स्लोप, कि जे स्लोप उपर ट्रेक्टर उनिफर्मली चड़े, तेने सूँ के वाम आवे नी, ग्रेडिबिलिटी अथवा तो maximum ग्रेडिबिलिटी इट मैइ बी डिटर्माइन फोर लोड़ेड और एम्टी वेहिकल, यह यह बने माटे तम्हें केल्कुलेट करें सको, खाली वेहिकल होई, तो हेना माटे पन, अथवा तो लोड़ेड वेहिकल माटे अवे जर लोडेड ने MT वेहिकल ने वाद करिये तो बहुत ओब्यस थिंग चा कि जो लोडेड वेहिकल अशे इनी ग्रेडिबिलीटी चे MT वेहिकल करता के वी अशे ओची अशे कसा माटे काणके MT वेहिकल नो वजन ओच हो अशे जने कारणे कदा स्लोप नी वधार होई तो अपन ट्रेक्टर हीजिली चड़ी साक्या पन जो लोडेड ट्रेक्टर होई तो वधार स्लोप उपर हैने चड़वा मासू थासे थोड़क प्रोब्लम थासे हवे बीजी वस्तु ग्रेडिबिलीटी चे ए स्पेसिफिक गीयर माटे पन तमें डिजाइन करी सको शा माटे काणके जे गीयर बोक्स चे अलग-अलग गीयर ना धारे अलग-अलग पावर जन्रेट थातो होई हब सपड़क पेलोग छे फास्ट कर गीयर चे तोर्क वन रेख एक पुलिंग फर्स वन रेख ज़ाओ पन जो टॉप गीयर होए, सवती छलो गीयर हाशे, तो यहां स्पीड वधार हाशे, पन जो पुलिंग फोर्स चीके वो आशे, उच्छो आशे, राइट? अगर बात करिये, कंस्ट्रक्शन ओप ट्रेक्टर, यहले के ट्रेक्टर ना कंस्ट्रक्शन ना कंपोनेट क्या किया चे, तमा पेलो आवसे एंजिन, जे मुख्य पावर जन्रेट करवानू काम करे चे, जन्रल कैसे इसमा डिजल एंजिन यूस थाई चे, त्यार पची, जेने आपने गियर्बोक्स करिये, गियर्बोक्स और एंजिन वच्चे नो जे भाग चेने सो के वाम आवे, क्लज, यह सु काम आपचे जहरे ट्रेक्टर नी अंदर ओपरेशन चालू हुए और जहरे तमारे गियर्बदल आवे, तो त्यारे जे क्लज चे, एंजिन और गि आपने बदान कबर चे के ट्रेक्टर नी अंदर बिये विल वोई, पन जे बन्ने विल नी एक्सेस चेना 90 डिग्री एंजिन अने गियर्बोक्स जोइन करे लावे, तो आज जे फाइनल ड्राइव, जेने बिजे बास हामा डिफरेंशियल पन किये, यह सु काम करे, जे एंजिन नो पावर ने 90 डिग्री एंट टांसपर करी ना बन्ने विल शुद्धी पोचाडवानू कारिया करे, आने छेलू चे कंट्रोल्स, कंट्रोल्स मा बिय आवसे, स्टेरिंग विल आवसे, आने बिजु आवसे, ब्रेक आने लिवर अथ्वातो एस्कलेर, जेने आप अपर अच, यमाँ थोड़ो मोडिफिकेशन अथा अमुख माँंटिंग करीन तमें बुल डोजर लगाड़ी सो, कोई एंज फिगर माज हो ए रिते, डोजर अथवातो बुल डोजर जेने करिया, आर मशीन दिजाइन प्रैमरली पर कुटिंग अन पुशिंग माट्रियल ओ फ्रंट माउंटेड ब्लेड, वाद करिया, टेक्टर अच छे, पड़ यहनी आगरसों जोडेल हो अचे, फ्रंट माँ एक ब्लेड जोडेल हो अचे, आया तमें जे फिगर माज हो ओच, ए क्यो चे, क्रावलर माउंटेड ट्रेक्टल छे, कंट्रोल बाई हाइड्रोलिक सिलिंडर, टु वेरी देफ्ट अफ काट, अन रेट अफ लेवलिंग, डिपेंड अन दे माट्रियल एप्लिकाशन, आवज यहाँ ब्लेड छे, ए हाइड्रोलिक सिलिंडर न आधर, एनो कंट्रोल थतो होई, जेना द्वारा तमें डेफ्ट करेली चेटली उन्डाई शुदी करवानू छे, अने यहनो जे एंगल चे, ब्लेड नो एंगल, ओरिजन्टल सर्फेस साथे नो ब्लेड नो एंगल, एपन तमें आवज यहाँ फोर्स आवसे, पुसिंग फोर्स आवसे, शा माटे, कानके ब्लेड चे इट एक्टर ना फ्र अटला माटे, तो आप बन्ने वसे तुना देरे ट्रेक्टर ने केटलो फोर्स अथो तो पुसिंग फोर्स लगारों छे, एनकी थतो होई चे, त्यार पच्छी जो एना उप्योग ने अथो तो परपस नी वात करिया बुल्डोजर नी, तो आपने आगड वात करिया, साइ पाइलोट रोड, पाइलोट रोड नो मतलब सुंत है, कि एवी जग्या अशुदी पोच्छो के जिया कोई पन प्रकान रोड न थी, तो काचो रस्तो बना आवे ना सुंके वाम आवे, पाइलोट रोड, अने ये पन खास करिंके वी जग्या जंगल वाड विस्तार चे, मा एक्टर ची एस्केवेट करी सके, जमिन माती मैट्रियल न थोड़ाग डेफ्थ अप कट ओची, लाइयर रेनी केटले वाड वाड काट हो त्याने उंडाय के वी उच्छी होई, तो ते अशुदी मैट्रियल ने एस्केवेट करातले के काढ़ी सके, और सौम मी ते ना डिस पाया खोदे गिया पच्छे यहमा पाच्छु फिलिंग करवुँ छे माटीनू तो यहना माटे यूस था छे आना मेंटें दो होलिंग रोड एटले के जे रोड नो उप्योग आप रहकाना ट्रेक्टोज करता हुए ना समय साथे यहमा खाडा पड़ी जाय अथ्वात रोड यहले के आखे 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 आख कास्टिंग डॉजर अंगल डॉजर नो मतलब शूंता है कि जे ब्लेड छे ए जे टेक्टर नो मुवमेंट नी जे एक्सिस चे एनी एक्जेट 90 डिग्री नहीं होई पर 90 डिग्री थी वदा रहा था तो अची डिग्री होसे तैमिस कि सपोज कि टेक्टर नी जे सिधी लाइन टेक्टर गती करा चे तो ब्लेड छे ए थोड़ाक एंगल ले आशे एक्जेट जे डायरेक्शन ओफ ट्रेक्टर एना थी अमुक एंगल ले आशे तैरा फ्रन्ट कास्टिंग डॉजर चे नो प्यो एनो मतलब शूंता है कि जे ब्लेड छे एक्जेट जे टेक्टर नी मुम डॉजर चे आईलो जासे और मत्रियल चे इस साइड मात जतु जासे खास करीने क्या यूज थाई कि जेरा रोड उपर कोईपन प्रकानी माती अथोट कोईपन प्रकानी मत्रियल आवी जाए अथोट तो तो में घणीवक्ख जोता आशे कि जे स्नॉई एरिया चे जे बरफ पर साथ हाई चे तो एवा समय रोड ने क्लियर करवा माटे आप रकाना एंगल डॉजर नो यूज थाई कि शूँ करें डॉजर आईलो जाए अने जे स्नॉचे एर रोड नी साइड माथा तो जासे जेरा फ्रन्ट कास्टिंग ने अंदर सूँ थासे एक खाली मत्रियल ने पूशत करी सक्षे डायरक्शन अगेंस्ट डायरक्शन अगेंस्ट डायरक्शन ओफ वेकल अवे जो टेक्रस नामों कमपोनेट ने वाद करिया अथो तो दोजर नामों कमपोनेट ने वाद करिया तो यहनी जो साइज ने आगड वाद करिया तो साइज ओप बुल्डोजर are indicate by the dimension of blood यहले कि डोजर नी जे size छे ब्लेड ना dimension ना आधरे नकी थाशे theoretically जे ब्लेड छेने अमु केपेसिटी होई cubic meter नी अंदर कि बाई अटला cubic meter छे ए मट्रियल छे एक पासत वातो एक वकत मुमेंट दरम यान मट्रियल छे आपरकानी ब्लेड मुमेंट करावी सक्षे तो एना आधरे नी केपेसिटी नकी थाथी होई छे पन जो ना आउटपूट नी वात करिये तो आउटपूट घणा फेक्टर सुपर डिपेंड करतु होई छे एमा जो वात करिये तो efficiency of operator यह टले कि operator नी skill kit ली छे ते पच्छी nature of soil मजबूत माटी छे कठन माटी छे पोची माटी छे पची भेजवाडी माटी छे एना आधरे त्यार पच्छी topography of area यह जग्या डोजर यूस थाई छे एनी topography के वी छे उबढ़ खाबर छे फ्लेट सर्फेस छे आना वेदर होती वदा रिफेक करती होई छे के वर्साद वाड़ो एरिया छे सुको एरिया छे सा माटे काण के ठंडी अने गर्मी नी असर जे डोजर छे एना इंटर्नल पार्ट सुपर पन परती होई छे ता आप बद्धाने आधरे छे ये डोजर ना आउटपूट नक ही थात्व होई छे त्यार पची ब्लेड वब डोजर नी वाद करिया तो आया त्रण एक्सन छे अथो तो त्रण अलग अलग रिते जे ब्लेड ने ताम्हें माउंट करी सको येमा पेलू छे टिल्ट टिल्ट नो मेनिंग सो होता है कि जे ब्लेड छे ये वोरिजोंटल प्लेड ना साप एक्समा अमुक एंगल बनाव से जे तम्हें उपर नी डाबी साइट नी पेली फिगर जो सो तो जे ब्लेड छे ए परफेक्ली होरिजोंटल नहीं रिये पर अमुक एंगल है आसे जेने कारणे सपोज के टेक्टनी डाबी साइट ये तो टेक्टनी जमनी साइट तमारे खोद काम करवो छे तो ये तम्हें टिल्टिंग एक्सन ना अधारे छे ए एक्जेस अथोती खोद काम करी सकता हो छो क्यार पच्छी आवे चे पीच पीच नो मेनिंग सूँ थासे के जे ब्लेड चे ए वर्टिकल प्लान मा मुवमेंट करसे अथो तो होरिजोंटल सर्फेस साथ या मुक एंगल बनाऊ से एटले के होरिजोंटल सर्फेस ने एक्जेट 90 डिग्री हासे नहीं का तो ब्लेड चे एर टेक्टर नी जे मुमेंट नी डायरेक्शन चे एना थी 90 डिग्री हासे अथो आमुक एंगल हासे तो खाली पुसिंग करशे एतला के पुस करशे है माठ्येलन यान अमुक एंगल हासे तो जे माठ्येल चेने ट्रेक्टर नी बने साइट मांती एक साइट मां टांसपर करशे त्यार पची वात करियें ग्रेडर तो उन फिगर मां जोह हूय हाँ रहीते तो ग्रेडर पज्प्राशन म अद जी अर्थ वरक चे, यहां जे अर्थ वरक, अतव की यां का ऑल रोड पर ओड़ उप्योग जाए। ग्रेडर ने अंदर तम अलगलग प्रकार ना अटेच्मेंट चे एड करी सकता हो यहां पेलू चे ब्लेड अब अब जो है तम फिगर मा जुआ रिते साथी बधा टायर नी वच्च आगर्णान पाच्छना टायर नी वच्च नीचे नीचे देग ब्लेड आपेली चे यह ब्लेड इसो हुए कि होरीजोंटल प्लान मा रोटेट थाई सकती हो अब्लेड नी जे मोमेट नी डायरेक्षन चे यह ना ती अमूख एंगल रोटेट थाई सकती होाई छे और ते उप्रांथ इंकलाइन प्लान मा यह ब्लेड उरिजोंटल प्लान नी साथे ओरिजोंटल थी प्लेंट नी साथे एक्जेट 90 डिग्रे नी पड़ अमुख एंगल है अनू मुख्यकारियास हूँ है और अनू मट्रियल चे यहने का तो साइड मा करवो अथवा तो पुस्क करवो त्यार पची आवेचे स्क्रीफर्स इट यूज तो लूज दा हाड़ शोयल और अनू जो अमुख दाता आजवो देखार्से यहनू मुख्यकारियास हूँ है शापोज के जमीन कठान चे तो जमीन या अंदर खुची जासे अनू जे जमीन चेने के भी करसे पोची करसे त्य आटेज इन दा फ्रंट अब दो ग्रेडर तो रिमूद श्नो स्नो अरिया चे यहमाति मट्रियल चे ने रिमूद कर वूचे तैना माट यूस थाई चे अनू त्यार पच्छे आवेचे रोलर्स अपने बदधन गबर चे पुंपेक्टिंग एकुप्मेंट नियं अंदर आ रोलर्स नो मुख्यकारिया चे पुंपेक्शन माट वोई चे तो रोलर्स चे एकातो फ्रंट साइड मा अथवा तो पाच्छनी सेड स्क्रेपर नी जग्याय पन तमें रोलर्स चे अनू उप्योग करी सकता हो चे त्यार पच्छी वात करिया स्क्रेपर तो स्क्रेपर नो म अवानी जो केपेसिटी नी वात करियो तो त्रन थी मांडी ने नव स्क्वेर मीटर्स हुधी एटले के येनु जो पोहडाई चा तो अएरिया चा जो बेड एरिया चा स्क्रेपर नो जो बकेट नो ये केटलो होई चै त्रन स्क्वेर मीटर थी मांडी ने नव स्क्वेर मीट शुदी नो, यानि उच्चाई पण येना आधारेज वेरी थत्ती वोई चाहे। अने बीजू, दा स्क्रेपर हैस कट एज और ब्लेड अट बोटम और इट इस पोसीबल तु डिग अर्थ टु डेप्थ अब अबाउट 2.50 अमेफ लाजू कर से, स्क्रेपर छे ना निचे नी साइड एक ब्लेड लगाड़े लिया से, एक ब्लेड शुँँ कर से, जे मट्रियल छे अथो जे लेएर छे, डेफ्थ अपकट, सपाज के 250 में महां किदो छे, तो त्यां सुदी उंड़े सुदी जा से, और जेटलू पन मट्रियल करती जासे, यह बदू केमा भेगू थातू जासे, बकेट नी अंदर, आथो आथो स्क्रेपर नी अंदर भेगू थातू जासे, और पच्छी एक बिजी जग्या है, जे डंपिंग करवान छे, ते जग्या है, डंप करीदा से, आजू छे, एस्केवेटिंग मट्रियल और से बन्नेनु कंबिनेसान जे, एटले के सपोज के पेला थामें खोदी नाइको, आने एक ओकत खोईदा पाची एसकेवेट करवा पाची मट्रियल ने पाच्छी डंपिंग साइट सुधी पोच्छाणों माटे बीजाविकल नो यूज करवो पड़े, अपना आज ने बीजाएं आज रखला, बन्नेबर के साइटर साइटर ने पाच्छी डंपिंग करेंगुआ उठ बोर्त है, gute तेक की पिला ने भीजे मात्र थह ब च महात नो पांट्रेदर के और रहिणने शन बाकर आँदिधाओ और निचा न मादम भाग मायि नी श्यूक्त ची हो आणि hen ॐ चाहा की बदो स्क्रेपरा सरखाते हैं साथो फि को चैनल में आठेख सको ही पुझा थीच तव्यावाकर चैनल धरफ तर सक्रेपर नातर स्क्रेपर कोचर निया ठीच जाए आणि पॉल सक्रेपय है बदो चैनल पोच़ाड़ा नो रस्तो आपसे, right त्यार पचे आवे चे इजेक्टर इजेक्टरनों कारिया सूँझे एक वाककत आखे आखे आखो स्क्रेपर भराए गिओ, डंपिंग वर्क थे गिया पचे आखो स्क्रेपर भराए गिओ, इस स्क्रेपर तो जहरे जह डंपिंग साइच चे जह लूज मट्रियल चे नियाने ठलो वान वोई, माटी ने जहरे डंप करवानी वोई, तेरे इजेक्टर सुन करसे, वाहां ती पुसिंग फोर्स लगार से, और जह वधरानों जह मट्रियल चे यह बधू डंप करी नाक से, right? तेरे बनेनों कमबिनेसान जह अटले की खोदकामनों कारिया करसे, और त्यार पची मट्रियल ने दूर जह डंपिंग साइच चे तियां सुधी पॉचाड़ानों पन कारिया करसे, अवे जो स्क्रेपर ना कलसिफिकेशन निवाद करी, तो बेपरकर नावे, पुसर और लोड स्क्रेपर एमा पाच अबिया आवे, सिंगल्ड पावर और टेंडम पावर्ड, आ कन्वेस्टनल स्क्रेपर श्केवाई, अमां सिंगल्ड पावर्ड एक जैंजीन होई, जे खेचवाननों आख्या आका स्क्रेपर थिमांडी, सक्रेपर छे, तियार पाचे लिए इनी ब्ल बिजु एंजिन चे, इबलेड चे यह पचे एजेक्टर चे यह पचे बोल चे एना पावर आपतु होचे तामींज के जो लो डूटी वर्क होई तो सिंगल पावर डुपरी सको सा माटे काणके यहमा एकज एंजिन होई चे पन जियरे हेवी डूटी वर्क चे तामीं टेंडड पावर एकसल चे टाइटनू यूज करी सको सा माटे काणके यहमा एक सेपरेट एंजिन आपेला चे एक स्क्रेपर एसेंबली माटे और बिजु एना मोमेंट माटे त्यार पची सेल्फ लोडिंग नियंदर पूसन पूल टाइप आवे चे एलिवेटिंग टाइप आवे चे अना अंग्यूल टाइप आवे चे पूसन पूल नियंदर चुओ लोडि चे बे ट्रेक्टर्स कम्बैन मा काम करता हूे चे एक घाट स्क्रेपर असव लोडिर्स घूसकर्वर आगनो टेक्टर पूल करवानू काम करशे पाच्छनो टेक्टर पूस करवानू काम करशे त्यार पच्छी आवे जे एलिवेटिंग टाइप आने इंदर एक कन्वेयर बेल्ट आपेलो वही छे कि जे जे लूज मट्रियल छे यह बदू स्क्रेपर नी अंदर नाखवा माते आने एंगर पन सुन छे एलिवेटिंग टाइप नो जे एक मोडिफाइट टाइप छे त्यार पच्छी एना जो ओप्रेशन नी वात करिया तो ओप्रेशन जे अमुख स्क्रेपर ना यह अमुख स्क्रेप कंसिस्ट करे पिलू आवे चे लोडिंग लोडिंग देट नीज क आवेल करतू जासे तेम तेम जे मट्रियल ची फिल थातू जासे त्यार पची डंपिंग जे जग्या मट्रियल ना डंप करूँ छे तियां जासे त्यार पची टर्निंग बेक पाच्छु जे मट्रिया आख्या कु जे स्क्रेपर ची टर्न थासे त्यार पची रिटन टु यह जग्या अखिकत में खुद काम करवानुँछे, ट्यां सुधी पोच छे, अना छेलो स्टेक, गेटिंग बेक इन पोजीशन टू लोड, यह फरी पाचु योग्या जग्या आवी जासे, कि जहांती तमारे स्क्रेपिंग वर्क करवानुछे, ट्यार पची वाद करिये, र फिगर मा जो हुए रिते दात्य हुए, जमिन ने अंदर खुच्चाडवा मा आवें, जमिन ने सुँ करे, पोची करी नाखे, तो रिपर्स नू पणि अच्कारिया चे, टेक्टर साथे माउंट करे लुए चे, विल माउंट एड होई, का तो जनरल केसे समा बेक साइड मा माउंट करे लुए चे, आने कांतो एक टीथ हसे, बे टीथ हसे, तो तो त्रों टीथ, अथ्वे तो एकोडिंट टुर्वार्मेंट छे, इने टीथनी सायच जनरलि क्धैं त्रों टीथ होई चे, अने यों ÖN Mookie कारिया सुँँचे, जमिन नी अंदर ना फिद फथर चे, अ देस करें कैंद सक्रेकर्पर कारी खड़ा सब्सक्रेवर क्यों और सपोक्रास कीषि़ सक्रेपरियव करें बद है करें पावर लगए उपड़ी कीवें। तो तेने काने रिपर छे, ये के हूँ थासे, एकोनोमिकल थासे, आने त्यार पची फ्यूल नो बच्चावपन सु करतु आसे, रिपर करतु आसे, आवे जो रिपर ना डेफ्ट ओप कट नी वाद करियो, तो नेचर, नेचर आप सोयल, साइज आप ट्रेक्टर, नमबर ओफ ट्वीन, अथो तो ट्विस्टेड कोड, एतले के नमबर ओफ जो ब्लेड छे, ना अधार है, इत्राण्सों एमेम तीमांडी ने साथ्षो पच्चास एमेम सुधी छे, ए रिपर डेफ्ट, अथो तो एटली उंड़ा है सुधी कट करी सकतु वही छे, आवे त्यार पचे थागड वाध करियो तो, कि रिपरना अटेजमेंट नी जो वाध करियो, तो बेअ परकार ने अटेजमेंट होई चे, आतो जंड़, बेक एंड माल आज़े हलो वहीछे, आने ये अंदर माउंट्ची नी जो वाध करियो तो फिक्स माॉंटिंग वोः इडियल माॉंट्च पर जे स्ट्रेट फोर्म नी अंदर पन होई सक्या जो स्ट्रेट सेंग चैसे वधर क्यां यूस थाँछे कि जहरे माठी लूज होई ना वधर प्रमण मा माठी काट भी होई तो पन जे कावड सेंग चैक यूस थाँछे कि जहरे रोक बेड होई तेवा कैसिसमा कावड सेंग यूस थाँछे तव इढ़ति मीत्रो ऐज ना विडियो लक्षन य अंदर अपना अलग अलग प्रकारणा अर्थ मुविंग एक्पिमेंट्स जोया यह-ünü कंस्तुक्च्चिन अनन अलग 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 प्रकारणा बेनिफित अब धि बाबत उपर अज ना विडियो लेक्षन यंदर आप्र चर्चा के रहें, so thank you students.